हरियाणा बीजेपी सांसद सुनीता दुग्गल ने MH ONE PRIME से खास बातचीत की और कहा कि प्रधानमंत्री ने सदन के माध्यम से किसानों को बातचीत की टेबल पर आने का न्यौता दिया है। अब किसानों से हम अपील करते हैं कि वो बातचीत करें, सरकार किसानों के साथ है। प्रधानमंत्री के संबोधन से सभी भ्रम दूर होने चाहिए और बार-बार हमने ये जानने की कोशिश की है कि आखिर इस कानून में काला क्या है, लेकिन हमें पता नहीं चल पाया।
हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की सांसद सुनीता दुग्गल मौजूद हैं। सुनीता जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा के बाद लोकसभा के माध्यम से भी किसानों से बातचीत की टेबल पर आने की अपील की है, लेकिन उसके बाद किसान संगठनों के कार्यक्रम आ गए, रेल रोको या दूसरे कार्यक्रम आ गए, तो फिर ये रास्ता कैसे निकलेगा?
देखिए, ऐसा है कि जैसा हम लोग नोटिस कर रहे हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि 26 जनवरी को भी जो कुछ है सामाजिक तत्वों ने जो हरकत की, तो कुछ लोग मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे हैं कि जो हमारे किसान भाइयों को जो है वो बातचीत के माध्यम से समाधान निकालने की बजाय वो उनको बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि जिस तरह से आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने निमंत्रण दिया है और निवेदन किया है हमारे किसान भाइयों को, अगर हमारे किसान भाई आगे आते हैं तो इसका समाधान बातचीत से ही निकलेगा। हम कितने ही जो हैं वो इस तरह के, चाहे हम रेल रोकने का करते रहें, चाहे हम जो है वो कुछ भी किसी भी तरह का एजिटेशन क्यों ना करते रहें, अगर वो बातचीत जब तक नहीं करेंगे तब तक मुझे नहीं लगता कि इन इन चीज़ों से या इन तरीकों से जो है वो किसी तरह का कोई समाधान निकलेगा। तो मेरी तो ये आप लोगों के माध्यम से हमारे किसान भाइयों से हाथ जोड़कर विनती है कि वो टेबल पर बैठें और वो बातचीत के माध्यम से इसका समाधान निकालने की कोशिश करें।
कल प्रधानमंत्री ने बहुत विस्तार से चीज़ें बताई, छोटे किसानों की स्थिति या फिर जिस तरह से एक नई व्यवस्था दी जा रही है, विकल्प उन्होंने बताया। क्या इसके बाद जो भ्रम या डाउट्स हैं वो दूर होंगे?
देखिए, होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए, क्योंकि जो सरकार की जो चिंता है वो जो छोटे हमारे किसान हैं, 80% जो हमारा एक हेक्टेयर से लेकर दो हेक्टेयर के बीच का किसान है, उसकी चिंता करते हुए सरकार जो है वो हमारे किसान भाइयों के लिए कोई ना कोई इस तरह की कार्रवाई करती रहती है कि उनके लिए कोई कानून बनाए जाए ऐसे, ताकि उनको जो है वो सुविधा मुहैया हो सके। मैं एक खास बात आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ, जो कि हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी बताई, कि जो पहले जो भी ऑप्शंस थे वो सब के सब खुले हैं। जो किसान भाई हमारे चाहते हैं कि वो पहले वाले जो तरीके थे उस तरीके से अपनी फसल को बेचना चाहें तो वो तरीके खुले हैं। ये एक अतिरिक्त व्यवस्था जो है हमारे छोटे किसान भाइयों के लिए सरकार लेकर आई है। जो भाई चाहें वो इस व्यवस्था का लाभ उठाएं, जो ना चाहें वो पहले वाली व्यवस्था के हिसाब से चलते रहें। तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि जो पहले वाली व्यवस्था था जो है उसके अंदर अगर जब किसी तरह की कोई बदलाव नहीं किया गया है तो, तो ये एजिटेशन जो है वो किस लिए कर रहे हैं। बार-बार हम लोग ये पूछ रहे हैं कि एक बार आप ये बताएं तो सही कि इस काला कानून, काला कानून आप बार-बार बोल रहे हैं तो उसमें काला क्या है। लेकिन कोई भी कोई भी, मैं कहूँगी कि विपक्ष का एक भी सांसद जो है इस बात का जवाब नहीं दे सका। और कल रात को भी बारह बजे, साढ़े बारह, साढ़े बारह बजे तक संसद चली है और उसके अंदर एक भी कांग्रेस का विपक्षी सांसद जो है उसमें उपस्थित नहीं था। तो ये लोग सिर्फ बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे किसान भाइयों को इस बात को समझना होगा।
एक सवाल है इसमें कि दर्शन पाल जो किसानों के नेता हैं, उन्होंने बयान दिया कि हरियाणा में बीजेपी जेजेपी के जो विधायक हैं वो सरकार को छोड़कर आए, इसका किसानी से क्या संबंध है?
देखिए, मुझे खुद नहीं समझ में आता ये बात को, जो है वो कहते हैं कि आप इस्तीफा दीजिए, इस्तीफा दीजिए, इस्तीफा दीजिए, कि मैं तो ये कहना चाहूँगी बल्कि कि अगर आप संसद में हैं, अगर आप विधानसभा में हैं, तो आप किसान की नीचे जो है, क्योंकि ये सब लोग प्रतिनिधि, प्रतिनिधित्व करते हैं आम जनता का, अगर आप लोग संसद में हैं, आप लोग अगर विधानसभा में हैं, तो आम जनता की जो भी समस्याएं हैं, जो भी बातें हैं, वो आप ऊपर तक पहुंचा सकते हैं। अगर इस्तीफा देकर वो बैठ गए तो ऊपर तक ये सब बातें कौन पहुंचाएगा? तो मुझे लगता है कि इस बात को समझना होगा हमारे किसान भाइयों को। और हम बार-बार फिर से ये आप लोगों के माध्यम से आग्रह करना चाहते हैं कि जो कुछ भी उनको नजर आता है कि पुराने वाला जो सिस्टम था उस सिस्टम में क्या बदलाव किया गया है, कोई मंडी में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया, मंडी पहले की तरह ही है। एमएसपी की बात आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि एमएसपी थी, एमएसपी है, एमएसपी रहेगी, तो हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि किस बात को लेकर चिंता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो यदि हमारे साथ सांसद सुनीता दुग्गल जो कह रही हैं कि प्रधानमंत्री ने आश्वासन दिया है, तो फिर ये विषय बड़ा है कि आखिर चिंता किस बात की है, जबकि सरकार पूरी तरीके से किसानों के साथ है। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ Varun Goyal, MH one prime, Delhi.